हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel cook with Ash. और macaroni नाम सुनते ही सभी के मुंह में पानी आ जाता है, तो इसीलिए आज मैं लेकर आई हूँ macaroni से बनने वाली बेहद कुरकुरी और तीखी namkeen, जिसको खाते ही मुंह का बिल्कुल टेस्ट चेंज हो जाएगा। और ये namkeen जितनी बनाने में आसान है उतनी खाने में ही बेहद टेस्टी है। और इसको मैं चाहूँगी कि आप लोग इसको घर पर ज़रूर ट्राई करें। यहाँ पर मैंने macaroni ली है 250 ग्राम। उसके बाद आगे के प्रोसेस में करना ये है, यहाँ पे पानी पहले से बॉयल हो चुका है और उसमें macaroni डाल देंगे। इसको एक बार इस तरह से चला देंगे जिससे macaroni नीचे चिपके नहीं। फिर यहाँ पर आधा से कम चम्मच नमक डाल देंगे और एक चम्मच ऑयल डाल देंगे। अब इन सब चीज़ों को फिर से एक बार चला देंगे। अब यहाँ पर macaroni बहुत अच्छे से बॉयल हो चुकी है। ये देखिए, टूटने से आसानी से टूट रही है। अब इसको छान लेंगे, जो इसका पानी है अलग कर लेंगे और macaroni अलग, और ऊपर से ठंडा पानी डाल देंगे जिससे macaroni का कुकिंग प्रोसेस यहीं पे रुक जाए। ये बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही बढ़िया दिख रही है। अब आगे चलते हैं। आगे मैंने यहाँ पे ये लिया है कॉर्नफ्लावर दो चम्मच। इसको थोड़ा-थोड़ा करके इस तरह से macaroni में मिक्स करना है, इसकी कोटिंग कर देनी है। इस तरह हल्के हाथों से इसके ऊपर कॉर्नफ्लोर को मिक्स कर देंगे। बहुत ही सावधानी के साथ, ज़्यादा इसको प्रेस नहीं करना, नहीं तो macaroni फूट सकती है। यहाँ पे कॉर्नफ्लावर macaroni में मिक्स हो चुका है। ये देखिए, बिल्कुल सही एकदम है। अब यहाँ पे इसको हम फ्राई कर लेंगे। तेल एकदम गर्म हो चुका है। अब यहाँ पे macaroni इसमें डाल देंगे और फ्राई कर लेंगे। इसको मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करें, हाई फ्लेम पर नहीं तो ये एकदम से जल जाएगी। पाँच से दस मिनट बाद ये macaroni बिल्कुल फ्राई हो चुकी है, एकदम कुरकुरी दिख रही है। अब इसको निकाल लेंगे।
यहाँ पर macaroni फ्राई होकर एकदम रेडी है। अब एक बड़े बर्तन में सारी फ्राई की हुई macaroni को डाल देंगे। अब इसमें मसालों में लेंगे नमक, लाल मिर्च का पाउडर, धनिया का पाउडर, गरम मसाला, इन सब चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो ऊपर से अलग अलग मसाले ऐसे ही स्प्रिंकल करके उनको मिक्स कर सकते हैं, बट मैंने यहाँ पे सारे मसालों को आपस में मिक्स कर लिया है। अब इनको साथ में ही ऊपर से स्प्रिंकल कर देंगे। इस तरह से हाथ में लेकर पूरी macaroni के ऊपर बढ़िया से स्प्रिंकल कर दें। अब दोनों हाथों की हेल्प से सारी macaroni इस तरह से मिक्स करें macaroni में मसाले को, जिससे पूरी तरह से मसाला सब कहीं macaroni में लग जाए। ये देखिए, बढ़िया macaroni की namkeen बनकर एकदम तैयार है। ये बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है। ये बनकर तैयार है। अगर आपके घर में एकदम से मेहमान आ जाएं तो फटाफट इसको बनाकर मेहमानों को खिलाइए। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आपको ये वीडियो मेरा अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। और इस recipe को आप अपने घर पर ज़रूर ट्राई करें। आपसे मिलते हैं अपने अगले वीडियो में।